नमस्ते। आज हम यहाँ पर यमक अलंकार के विषय में जानेंगे कि यमक अलंकार को हम किस तरह पहचान सकते हैं। यमक अलंकार में जब एक ही शब्द दो या दो से अधिक बार आए और उसका अर्थ हर बार अलग अलग हो तो वहाँ पर यमक अलंकार होता है। जब एक शब्द का दो बार आना या दो या दो से अधिक बार आना और उसका अर्थ हर बार अलग अलग होना, वहाँ यमक अलंकार होता है। तो इसके आगे हम ये उदाहरण देखते हैं। माला फेरत युग भया भिरा न मन का फेर, कर का मन का डार दे मन का मन का फेर। यहाँ पर कवि का कहना है कि माला फेरत युग भया फिरा न मन का फेर, कर का मन का डार दे मन का मन का फेर। कि माला फेरते हुए तुम्हें युग बीत गया, लेकिन आपके मन का जो स्वभाव है वो नहीं बदला। कर का मन का डाल दे, तो यहाँ मन का और ये भी मन का, ये दो बार मन का मन का शब्द आया है। तो जो पहला वाला जो मन का है इसका मतलब है मोती की माला। इसका क्या मतलब है? मोती की माला। मोती की माला मतलब हाथ की जो मोतियों की माला है उसे फेंक दे। मन का मन का फेर, लेकिन मन का मन का फेर, मन में मतलब जो मन के अपने जो स्वभाव है, ये इस मन का मतलब है स्वभाव। स्वभाव को बदलने की आवश्यकता है और केवल माला फेरने से स्वभाव में परिवर्तन नहीं आता और केवल माला जपने से ईश्वर की प्राप्ति नहीं होती जब तक मन में एकाग्रता नहीं है। तो हाथ के मोतियों की माला को फेंकने के लिए बोला है और उसे डाल दे और मन का मन का फेर और अपने मन में अपने स्वभाव को बदलने की आवश्यकता है। आगे देखते हैं हम, तो यहाँ काली घटा का घमंड घटा, तो यहाँ ये दो बार घटा घटा शब्द आया है। तो पहला घटा, यहाँ पर घटा शब्द का दो बार प्रयोग किया गया है, एक ये घटा और एक ये दूसरा वाला घटा। तो दोनों बार ही अलग अलग अर्थ यहाँ निकल रहे हैं। जैसे कि पहली वाली जो घटा है इसका काली घटा, काली घटा मतलब बादलों का जमघट, ये काले बादलों का जमघट है। और दूसरा घटा इसका हो, मतलब है कम होना, कम हुआ।
तीसरा है हमारा कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय, यह पाए बौराए है वह खाए बौराए। तो यहाँ कनक कनक दो बार आया हुआ है, दो बार ये शब्द आया है। तो पहले वाले कनक का मतलब है, यहाँ लिखा है ना यह पाए बौराए, अगर ये है सोना, अगर किसी व्यक्ति के पास सोना अधिक हो जाता है, धन संपत्ति ज़्यादा हो जाती है, तो वो बोरा जाता है। बोराए मीन्स पागलपन हो जाता है उसमें। और वह खाए बोराए, और इसका है धतूरा, ये भी एक नशीला पदार्थ होता है, तो इसके लिए कहा गया है कि वह खाए बोराए, अगर उसको वो व्यक्ति वो धतूरे को खा लेता है तो भी उसमें मादकता आ जाती है। मादकता मीन्स होता है नशा, नशीला पदार्थ होता है, तो उससे भी वो बोरा जाता है, मतलब उसमें एक पागलपन जैसी स्थिति हो जाती है। आगे देखते हैं हम, तापर वारो उर्वशी सुन राधिके सुजान, तू मोहन के उर्वशी हवे उर्वशी समान। तो यहाँ कवि का यही कहना है कि यहाँ जो उर्वशी तीन बार ये शब्द आया है जिसके अर्थ बिल्कुल अलग अलग हैं, कि तो पर वारो उर्वशी मतलब तुझ पर उर्वशी जो है अप्सरा के लिए बोला गया है, तो यहाँ पर ये इसका अर्थ है अप्सरा। और सुन राधे के सुजान, राधा के लिए मतलब राधा की इतनी सुंदरता है कि उस पर एक अप्सरा को भी वार दिया जाता है, मतलब न्यौछावर कर दिया जाता है। और तू मोहन की उर्वशी, इस उर्वशी का मतलब है उर मीन्स हृदय और वसी मीन्स बसना, तो हृदय में बसना, यहाँ हृदय में बसना, हृदय में बसना है इसका अर्थ। और ये उर्वशी तू मोहन के मतलब हृदय में बसी हुई है, हवे उर्वशी समान। और ये तीसरा जो उर्वशी है इसका अर्थ है ये मतलब एक गले के हार को भी उर्वशी कहा जाता है। हवे उर्वशी समान, तू मतलब गले के हार के समान है, इसे गले का हार, ये तीसरा है गले का हार। तो इसके यहाँ पर तीन अर्थ निकले हुए हैं। तो यहाँ पर यमक अलंकार है। आगे देखते हैं हम, जेते तुम तारे तेते नभ में ना तारे। यहाँ पर कवि का क्या कहना है, तारे यहाँ पर दो बार ये शब्द आया है, एक ये तारा और दूसरा ये तारे। जेते तुम तारे मतलब जिन जितने लोगों को तुमने मतलब तारा है, उद्धार किया है, तो इस वाले का जो अर्थ है वो है उद्धार करना।
उद्धार करना। और इस तारे का मतलब क्या है? तेते नभ में ना तारे, मतलब उतने तो आकाश में भी तारे नहीं हैं। नभ में ना तारे, नभ मीन्स आकाश के जो तारे होते हैं, तो यहाँ पर ये आकाश के तारे, आकाश में जो तारे होते हैं उनके बारे में बताया गया है कि उतने तो आकाश में तारे भी नहीं हैं जित, जितने कि तुम, जिन लोगों ने, जिन, जितने लोगों का आपने भी उद्धार किया है। तो ये यहाँ पर इनके जो अर्थ हैं वो भिन्न हैं। यहाँ यमक अलंकार है। धन्यवाद।